हेलो गाइस, आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। जैसे कि आप टाइटल देख के समझ ही गए होंगे कि आज की जो रेसिपी है वो करवाचौथ स्पेशल थाली है। बहुत ही जल्द आने वाला है करवाचौथ, उसके लिए हम क्या बनाएं तो आज की वीडियो एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें। इस थाली में मैंने बनाया है आलू दम और पनीर, जिसमें मैंने लहसुन और प्याज का बिल्कुल यूज़ नहीं किया है। साथ ही मैंने बनाया है जीरा राइस और पूड़ी, साथ में पापड़ को भी तल दिया है और मीठे में मैंने बनाया है सेवई। तो टाइम को वेस्ट ना करते हुए चलिए हम शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले हम बनाएंगे आलू दम बनाएंगे। तो देखिए यहाँ पे मैंने आलू को छील लिया है, उसके बाद धोकर अच्छी तरह से इसे कुकर में रख दिया है उबलने के लिए। तो यहाँ आलू उबल चुका है तो हम इसे फटाफट निकाल लेते हैं। आलू छीलकर उबालने से फ़ायदा यह होता है कि कुकर गंदा नहीं होता और मैं इसे दोबारा यूज़ कर सकती हूँ। तो देखिए आलू ठंडे हो चुके हैं, अब इसे मैं मैश कर देती हूँ। इसे पूरी तरह से मैश ना करें, इस तरह से हमें तोड़ देना है। तो तो देखिए यहाँ पे मैंने आलू को अच्छी तरह से तोड़ लिया है। अब मसाले को देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने लिया है गरम मसाला, हल्दी, जीरा, कश्मीरी लाल मिर्च, कस्तूरी मेथी, चाट मसाला और नमक। साथ ही लिया है मैंने हींग, तेज पत्ता, हरी मिर्च और कुकिंग ऑयल। अब एक बर्तन में हम लेंगे तेल। तेल गर्म हो जाने पे हम डालेंगे तेज पत्ता और जीरा। जीरा को चला दे, थोड़ा कलर चेंज हो जाने दें। इसके बाद हम डालेंगे हरी मिर्च और हींग। इसे मिला दे। गैस के फ्लेम को हमें स्लो रखना है। इसके बाद हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च। इसे भी अच्छे से एक मिनट तक पका लें स्लो गैस पे। अब हम इसमें डालेंगे आलू। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। गैस को फ्लेम को रखना है स्लो और इसे अच्छी तरह से मिला लें। तो देखिए यहाँ मैंने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है। अब हम यहाँ पे हम डालेंगे दो से ढाई कप पानी। मिला ले इसे, गैस के फ्लेम को तेज कर दें और ढक्कन लगा दें। देखिए इसमें उबाल आ चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें डालेंगे नमक, हल्दी, गरम मसाला और चाट मसाला। इसके बाद हम इसे मिला लेंगे। ढक्कन लगा के मीडियम गैस पे पाँच मिनट तक पका लेते हैं। तो पाँच मिनट हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कस्तूरी मेथी। इसे भी मिला लें। गैस के फ्लेम को कर दें स्लो और ढक्कन लगा के पाँच से छः मिनट तक इसे पका लें। तो देखिए आलू दम बन के तैयार हो चुका है। इसे मिला लेते हैं और इसमें हम थोड़ा सा धनिया पत्ता डाल देते हैं। अब हम चलते हैं अगली रेसिपी में। पनीर ग्रेवी के लिए हमें चाहिए पनीर, कटे हुए टमाटर, कुकिंग ऑयल, नमक, हल्दी, तेज पत्ता, अदरक और हरी मिर्च। तो सबसे पहले हम कुकर में दो कप पानी लेंगे, उसमें कटे हुए टमाटर डाल देंगे और डालेंगे काजू, पोस्तो यानी कि खसखस, अदरक और हरी मिर्च। ढक्कन लगा दें, दो से तीन सीटी लगने दें। दो से तीन सीटी लग चुके हैं। आप देख सकते हैं कि टमाटर पूरी तरह से गल चुका है। अब हम इसे दूसरे बर्तन में निकाल लेते हैं ताकि ये ठंडा हो जाए।
इसके बाद हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैंने टमाटर का पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अब एक बर्तन लेंगे, उसमें हम डालेंगे कुकिंग ऑयल। आप चाहे तो यहाँ पे घी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे कटे हुए पनीर और इसे एक से दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे फ्राई कर लेंगे। ध्यान रहे कि इसका कलर बिल्कुल ना चेंज हो। आप देख सकते हैं मैंने पनीर फ्राई कर लिया है। अब हम उसी तेल में डालेंगे तेज पत्ता। इसके बाद हम डालेंगे दालचीनी और गोल मिर्च, लौंग, इलायची। दो मिनट तक हम इसे मीडियम फ्लेम पे इसी तरह फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे टमाटर की प्यूरी। ये देखिए मैंने इसे डाल लिया है। अब हम फुल फ्लेम पे इसे पाँच मिनट तक अच्छी तरह से पकाएँगे। इस तरह से बीच बीच में इसे चलाते रहें। इसके बाद हम डालेंगे नमक, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और हल्दी। अब गैस के फ्लेम को हम स्लो कर देंगे और इसे अच्छी तरह से पका लेंगे। तो देखिए यहाँ मसाला पक चुका है अच्छी तरह से, तेल भी अलग दिखने लग गया है, यानी कि मसाला अच्छी तरह से बन चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पनीर, फ्राई किए हुए पनीर। इसे हल्के हाथ से अच्छी तरह से मिला लें, ध्यान से मिलाएं इसे ताकि ये टूटे नहीं। गैस के फ्लेम को हम मीडियम रखेंगे और इसे भी हम तीन से चार मिनट तक इसी तरह पका लेंगे। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ मैंने एक कप पानी डाला है। आपको जितना ग्रेवी चाहिए आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं। तो अब हम इसे मिला लेते हैं। फ्रेंड्स, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना बिल्कुल ना भूलें। मैंने किस सामान के कितनी क्वांटिटी में यूज़ किया है वहाँ पे मैंने पूरी तरह से मेंशन कर दिया है। तो देखिए मैंने अच्छे से इसे मिला लिया है। अब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे स्लो और ढक्कन लगा के पाँच से छः मिनट तक इसी तरह पका। अब आप देख सकते हैं कि हमारी पनीर की ग्रेवी बनके तैयार हो चुकी है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। तो चलिए अब हम बना लेते हैं जीरा राइस। चावल को मैंने अच्छी तरह से धो लिया है। साथ ही मैंने लिया है जीरा, नमक, कुकिंग ऑयल और तेज़ पत्ता। तो सबसे पहले हम कुकर में डालेंगे तेल। तो यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है, आप चाहे तो घी भी यूज़ कर सकते हैं। तेल गर्म हो जाने पे हम डालेंगे तेज पत्ता और जीरा। जीरा को हम मिला लेते हैं मीडियम गैस पे। तो जीरा का कलर चेंज हो चुका है और उसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो अब हम इसमें धुले हुए चावल डाल देते हैं और मीडियम गैस पे इसे भी दो मिनट तक फ्राई कर लेते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। मैंने यहाँ पे रेगुलर यूज़ चावल लिया हुआ है, तो इसे हम मिला लेते हैं। इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक, मिला लेंगे इसे अच्छी तरह से। फिर हम इसमें डालेंगे पानी। तो यहाँ मैंने दो कप चावल लिया है, तो यहाँ पे मुझे डालना है चार कप पानी। एक कप चावल के साथ हमें दो कप पानी लगता है, तो यहाँ मैंने दो कप चावल लिया है, तो मुझे यहाँ डालना है चार कप पानी।
तो यहाँ मैंने पानी डाल लिया है चार कप। इसे मैं मिला लेती हूँ अच्छी तरह से। उसके बाद कुकर को ढक्कन लगा दें और मीडियम गैस पे एक सीटी आने दें। उसके बाद गैस को कर देंगे बंद और जब कुकर का गैस निकल जाए, उसके बाद ही हम जीरा राइस का ढक्कन खोलेंगे और चावल बनके तैयार हो चुका है। अब हम बनाएँगे मीठे में सेवई। तो सेवई के साथ मैंने लिया है दूध, चीनी, ड्राई फ्रूट और घी। तो एक पैन लेंगे, उसमें डालेंगे हम घी। घी गर्म हो जाने पे हम डालेंगे सेवई। मीडियम फ्लेम पे हम इसे गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। इसे चलाते रहें इस तरह से ताकि ये अच्छे से गोल्डन हो जाए। इसका कलर चेंज हो चुका है, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। आप अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं जो आपको पसंद है। इसे भी हम दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दूध। गैस के फ्लेम को हम कर देंगे तेज। इसे मिला लें अच्छी तरह से। इसके बाद हम इसमें डालेंगे चीनी। इसे भी मिला लें और एक उबाल आने दें। तो आप देख सकते हैं सेवई में उबाल आ चुका है। गैस के फ्लेम को हम कर देंगे स्लो और पाँच मिनट तक इसी तरह से पकाएँगे। पाँच मिनट हो चुका है और सेवई बनके तैयार है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा केसर। इसे मिला लेते हैं और गैस के फ्लेम को कर देते हैं बंद। सेवई बनके तैयार हो चुका है। अब हम अगली रेसिपी में चलते हैं। पूड़ी बनाने के लिए हम आटे में मिलाएँगे कुकिंग ऑयल। आप चाहे तो यहाँ घी भी यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम मिलाएँगे कलौंजी, अजवाइन और नमक। इसे अच्छे से मिला लें हाथों की सहायता से। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम आटे को तैयार करेंगे तो उसके लिए हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। इसे मिलाएँगे। थोड़ा और पानी डालेंगे क्योंकि हमें इसे आटा अच्छे से बना के तैयार कर लेना है। तो देखिए आटा मैंने गूंद लिया है। अब हम इसकी लोई बना लेते हैं। तो एक साइज़ की मैं लोई बना के तैयार कर लेती हूँ। तो ये देखिए, इस साइज़ का हमें लोई बनाना है पूड़ी के लिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए, अब मैं फटाफट इसकी पूड़ी बना लेती हूँ। तेल को मैंने पहले ही गर्म करने के लिए रख लिया है। अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आप देख सकते हैं पूड़ी तलने के लिए तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे तेल में डाल देते हैं। इसे हल्के से तेल में डुबोते रहें ताकि ये अच्छे से फूल जाए। देखिए इस तरह से। अब हम इसे पलट देते हैं ताकि दूसरे साइड भी अच्छे से पक जाए। पूड़ी फूल चुकी है। इसे हमें थोड़ा गोल्डन होने तक फ्राई करना है। साथ ही मैं दूसरा पूड़ी भी डाल देती हूँ। ये गोल्डन हो चुका है, दूसरी पूड़ी भी फूल चुकी है तो इसे हम निकाल लेते हैं। पूड़ी बन के तैयार है। अब हम पापड़ को फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे मैं पापड़ भी फ्राई कर लेती हूँ उसी तेल में, इस तरह से।
और हमारी करवाचौथ स्पेशल थाली बन के तैयार है। तो चलिए हम इसे सर्व कर लेते हैं। फ्रेंड्स, हमारी करवाचौथ स्पेशल थाली बन के तैयार है। आप देख सकते हैं बहुत ही जल्द बन के तैयार हो जाती है, बहुत ही इजी भी है। आप इसे ज़रूर ट्राई करें, अपने करवाचौथ को और भी स्पेशल बनाएं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई और मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताना बिल्कुल ना भूलें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।